पिछले 48 घंटे से हमाचल परदेश में बाहरी भारिश ने बड़ी तरास्दी और कहर बरपाया हुआ है। पूरा जंद जीवन अस्त ब्यस्त हो गया है। मेरे सभी हमाचल परदेश की जंता से अन्रोध है कि वो अपने घरों में बने रहे हैं, बड़े बड़े लैंड स्लाइड्स हो रहे हैं और पिछले 48 घंटे से काफी जाने जाने की सूचना मुझे प्राप्त हुई है। मैं एक वार फिर हमाचल की जंता से ये अन्रोध करना चाहता हूँ, ये अपील करना चाहता हूँ कि पिछले 48 घंटे से जो बारिश ने कहर बरपाया है, उससे हमाचल परदेश का जन जीवन अस्त ब्यस्त हो गया है। हमने पिछली ही रात सभी स्कूल, संस्तान, शिक्षा संस्तान सभी बंद कर दिये थे और मेरी हमाचल की जंता से एक वार फिर अपील है कि नदी नालों के पास न जाए, घरों में रहें और जादा, अभी क्योंकि सबी सडके हमारी अबरूध पड़ी है, बहुत बड़े ल रहना है, और लैंड स्लाइड वाली जगा से अपने घर को खाली रखना है, और सरकार और परशार्शन और करमचारियों को सक्त नर्देश दे दिये गे हैं, कि जहां भी लैंड स्लाइड वाली जगा है, वहां से जो भी परिवार हैं को सरक्षित निकाल कर अपने शेल्टर होम में जगा दी जाए इस बार एक बार फिर आपदा बड़ी कतवाई लेकर पिसले तारीस गंटे में आई